एक बहुत बड़ा सवाल ये पैदा होता है स्टूडेंट के लिए, हाउ टू राउंड ऑफ, कैसे हम राउंड ऑफ करें। आपका NAT क्वेश्चन में कैसा क्वेश्चन रहेगा है ना, हम राउंड ऑफ कैसे करें। राउंड ऑफ का मतलब होता है क्वेश्चन में लिखा रहता है कि आपको कितना डिजिट तक इस्तेमाल करना है एंड उतना डिजिट के बाद आपको क्या करना है। This is very interesting fact. और स्टूडेंट क्या करता है कि जो मौका मिला वहां पे आंसर देके आ जाता है, ये नहीं चलेगा। जैसे राउंड ऑफ से एक बहुत तो तकलीफ भी होता है कि सर मैंने एक क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर आया, आप जब आंसर आया तो हमें सिर्फ उसका क्वेश्चन पढ़ने का जरूरत नहीं है, क्वेश्चन क्या है वो जानने का जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ देखना है कि आंसर क्या आया था। आंसर आया था 350328 न्यूटन। आप, आप देखिए जब इसका फाइनल आंसर आपने लिखने गया तो आपको मिला क्या सर, 350 एंड 328 इतना न्यूटन। पहले ध्यान रखें, एक क्वेश्चन का आंसर पूछा गया किलो न्यूटन, तो क्या आप ये डेटा पुट करेंगे? आंसर पूछा है किलो न्यूटन, आपका आंसर आया न्यूटन में। अब प्रॉब्लम आ जाएगा कि ये फॉर्मूला में अगर आपने न्यूटन में डेटा पुट कर दिया तो गया, तो यूनिट तो पहले देखना होगा। जैसे ही किलो न्यूटन बोला आपका 3 डिजिट ये पॉइंट शिफ्ट होके यहां पे पहुंच जाएगा point and it will become now kilo newton, क्योंकि पॉइंट यहां पे आ गया। अब सवाल पूछा round off to the nearest integer. अब नियरेस्ट इंटीजर का मतलब है कि ये जो 350 ये कौन सा इंटीजर के पास है? सर 350 के पास है। अब अगर मान लो कि इसका आंसर यहां पे 5 आया होता, 6 आया होता, ये जो डेटा है इसमें, ये जो, जो डेटा है इस जगह में अगर इसका आंसर 5 आया होता तो सर उसका नियरेस्ट इंटीजर यहां पे क्या होता ना, तब नियरेस्ट इंटीजर यहां पे 351 होता। ध्यान रखे 351 नियरेस्ट इंटीजर बोला है। अगर इसका वैल्यू, अगर इसका वैल्यू यहां पे 6 होता, 5 से मोर देन एनीथिंग, 5 से ज्यादा कुछ भी होता, 6 होता, तब भी आपका 351। मतलब ये जो पॉइंट के बाद वाला ये जो ट्रंकेशन कर रहा है उसको बोलता है ट्रंकेशन। इसके बाद अगर 5, 6, 7, 8, 9 आता है तो 350 होगा, और इसके बाद अगर 0, 1, 2, 3, 4 तक आता है तब इसका 350 होगा। तो 351 तब होता जब आपका इसका वैल्यू। तो क्या क्लियर हुआ विषय कि कैसे हमें राउंड ऑफ करना है?
लेकिन एक बात मैं बताऊं कि ये करना चाहिए स्टूडेंट को, क्योंकि बहुत सारे केस में ऐसा हुआ है कि इंटीजर पूछा है, जिसने पॉइंट दे के आया था उसको मार्क्स नहीं दिया, ऐसा भी किया है आईआईटी। ऐसा भी क्वेश्चन है जहां पे इंटीजर पूछा है, बंदा ने डेट पॉइंट में डेटा दे के आया, उसका आंसर लिया है, उसका आंसर माना है, लेकिन बहुत बार ऐसे भी किया है, एक क्वेश्चन आया था टेन आंसर आया था टेन पॉइंट जीरो भी लिखा तब भी उसको काट दिया। इसलिए आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि जो यहां पे लिखा रहता है कि क्या करना है वो करो। अगर कुछ नहीं लिखा रहता है पॉइंट के बाद दो डिजिट, बात खत्म। अगर यहां पे कुछ भी नहीं लिखा रहता है तो पॉइंट के बाद दो डिजिट, बट अगर लिखा है इंटीजर तो आपको इंटीजर में आंसर देना पड़ेगा। This is the main thing जो सोच विचार करना है। पर सर कुछ और क्वेश्चन दिखाइए, जैसे ऐसे करके हमारे पास क्वेश्चन आया था, ठीक है। इस क्वेश्चन में हमने देखा कि इसका जो आंसर निकल के आया फाइनल आंसर वो आपका रहा है twenty eight point five seven one four। कितना आया? Twenty eight point five seven one four। This is the answer जो हमें मिला कैलकुलेट करने के बाद। अब लिखा है round off to the two decimal places. तो हम जब राउंड ऑफ का बात करेंगे तो हम ट्रंकेशन करेंगे यहां से, फ्रॉम हियर। आप बताइए जहां से आपने ट्रंकेशन किया, पॉइंट के बाद दो डिजिट है उसके बाद ट्रंकेशन किया, उस ट्रंकेशन के बाद वाला डिजिट क्या है? क्या लेस देन फाइव की मोर देन फाइव? बात वो है zero one two three four और होता है आपका five six seven eight nine. आप बताइए ये जो ट्रंकेशन किया उसके बाद वाला पॉइंट क्या है, उसके बाद में कौन है? सर आपका पांच से कम है। अगर फाइव से कम है इसका जो डेटा है एज इट इज बैठेगा एंड इसमें जो एंटर करना पड़ेगा that is equal to twenty eight point five seven, इसमें पॉइंट वन फोर नहीं होगा। मतलब ये जो आपका ट्रंकेशन किया उसके बाद फाइव से कम है ना भाई, इसके बाद वाला उसके बाद से हमें कोई मतलब नहीं है। जस्ट ट्रंकेशन के बाद में जो डेटा रहता है हमें उसका मतलब होता है फोर देन मोर देन फाइव और लेस देन फाइव। अगर यहां पे ऐसा होता कि दिस थिंग कि अगर इसका आंसर आया होता कि सर यहां पे मुझे तो मिल रहा है that is equal to fifty seven point five four, तो ये आपका हो जाएगा फिर एट, क्योंकि ये जैसे फाइव सिक्स हो जाएगा तब भी एट, सेवन हो जाएगा तब भी एट, एट हो जाएगा तब भी, मतलब ये एक बढ़ेगा, नाइन हो जाएगा तब भी, मतलब ये जो ट्रंकेशन किया आपने उसके बाद वाला डेटा फाइव से कुछ भी ज्यादा होता है तो आपको इस तरफ में एक बढ़ा देना है। और अगर फोर से कम, मतलब फाइव से कम कुछ भी होता है, फाइव हो एंड फाइव से ज्यादा हो तब होगा, फाइव हो तब फाइव से ज्यादा हो तब भी होगा। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि कैसे हमें ट्रंकेशन करना चाहिए। आप बोला सर लास्ट एक चीज और दिखा दीजिए, जैसे एक क्वेश्चन है, एक हमारा बेसिक सॉफ्टवेयर का क्वेश्चन आया था, मैक्सिमम होल साइज के बारे में पूछ रहा था, ठीक है। इसके केस में क्या हुआ कि इसका आंसर आया था fifty point zero zero five, अब देखिए आंसर आया ही है 50.005, यही आया है, एग्जैक्टली इतना आ रहा है, और लिखा भी है round off to 3 decimal places. अब 3 डेसिमल प्लेसेस मतलब 50.005 ही आपको लिखना होगा, तभी तो 3 डेसिमल प्लेसेस तक गया। अगर कुछ नहीं लिखा होता है, मैं बोला था 2 डिजिट, ठीक है, अगर उसमें भी ऐसा नहीं कि आप जो पॉइंट आता है उसका 2-3 जितना है लिख देना, जहां पे राउंड ऑफ नहीं लिखा रहता है वहां पे कुछ भी लिखा जा सकता है, जो आपका आंसर है लिख दो, पॉइंट के बाद 4 भी लिख दो, क्या जाता है, पॉइंट के बाद 2 भी लिख सकते हो, 3 भी लिख सकते हो, एक जगह तो कुछ बोला नहीं। बट ये ऐसे केस में क्या करना पड़ता है कि this will be the answer. एक ऐसा भी क्वेश्चन एक बार आया था जिसमें आंसर आ रहा था, जैसे मान लो कि इसका तो आंसर आ चुका है ऐसे, ऐसा एक क्वेश्चन आया था जिसमें आंसर आया था लाइक दिस। कैसे सर ना, आंसर क्वेश्चन का आंसर आया है 29.3, क्वेश्चन का जो आंसर ही आया था दैट इज 29.3, दिस वाज द आंसर। और बोला था पॉइंट के बाद 2 डिजिट लिखो, तो आप ध्यान रखिए उसमें 29.30 भी लिखोगे, कंप्यूटर ऑटोमेटिकली 29.3 कर देगा। तो ऐसे केस में आपको क्या करना है, 30 लिख के आना है, लेकिन उसमें दुखी होने का कोई बात नहीं, कंप्यूटर जो ऑटो करेक्ट करता है वो ऑटोमेटिकली हमारा सॉफ्टवेयर में इनबिल्ट होता है, इसलिए इसमें दिक्कत नहीं होगा। मतलब ऐसा नहीं कि 3 आया है एग्जैक्टली यही आंसर आया है, वो पूछा था 2 डिजिट तक बताओ, अब 2 डिजिट क्या बताया, 3 आ रहा है, तो इसके केस में क्या होगा, 30 लिखेंगे, बट जब आपने एंटर करने जाओगे वो 0 होगा ही नहीं। आप देखोगे आपका 29.3 दिखा रहा है, क्योंकि वो कंप्यूटर चेक करेगा। उसमें क्या होगा कि ऐसे अगर आपका आता है तो आपने अपना तरफ से लिख के आ जाओ, बट ये सोचने का कोई जरूरत नहीं है कि उसमें दिक्कत हो जाएगा, कुछ प्रॉब्लम आ जाएगा। लेकिन जहां पे ऐसे इंटीजर लिखा रहता है, जहां पे ऐसे डेटा लिखा रहता है, उसमें एग्जैक्टली जो क्वेश्चन में लिखा है वही लिखे, क्योंकि सॉफ्टवेयर के ऊपर उतना भरोसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे केस ऐसा हुआ है जिसमें वो डेटा करेक्ट ना देने से, जो लिखा हुआ ना देने से मार्क्स नहीं दिया, ठीक है, मार्क्स नहीं दिया, ऐसा भी हुआ है। और इसके कारण हम बोलेंगे कि जो लिखा रहता है उसके हिसाब से आपको आंसर दिखाना चाहिए। फिर आईआईटी चेक करेगा कि भाई तुम्हारा आंसर ठीक है नहीं है, और बहुत सारे केस में रेंज दिया रहता है, जो रेंज दिया रहेगा उस रेंज में आपको सोचने का जरूरत नहीं है। एग्जामिनर जो रेंज देके रखता है, अगर आपने गलती नहीं करोगे, मिस्टेक नहीं करोगे, तो आपका उस रेंज के अंदर आता है। एग्जैक्ट डेटा नहीं मैच करेगा, लेकिन आपका रेंज जो दिया रहेगा उसके अंदर मैच कर जाएगा। तो इस तरह से ट्रंकेशन करके फिर आंसर दे के आना, तो आपको कभी दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। ये बात हमेशा ध्यान रखें।